हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। मैं राकेश कुमार एज अंचल अधिकारी आपको पूरा डिटेल्स जो है, बहुत सारे बच्चों का कॉल आ रहा था कि सर पिछला बार हम लोग को बहुत मदद मिला था। <clears throat> BSSC CGL third का जो एग्ज़ाम जो हुआ था उसमें NCL के बारे में बताए थे, EWS के बारे में बताए थे, तो बहुत सारे लोगों को उसमें सटीक जानकारी मिला। इसलिए लोग बिलीव करता है कि चूँकि हम लोग का काम ही वही है, हम लोग वही बनाते हैं, आपके जाति हो गए, आवास हो गए, EWS हो गए, NCL हो गया, है ना। तो ये सब शायद थोड़ा सा ध्यान रखिएगा और थोड़ा सा ध्यान रखिएगा, उसके बाद जो है कि आपको बहुत ही फ़ायदा होगा। और कहीं भी किसी भी तरह का जो है, किसी भी तरह का अगर आप लोग को दिक्कत होगा, और स्पष्ट तौर पर आपको हम बता देते हैं कि मोबाइल नंबर भी आपको दिए रहेंगे, हेल्पलाइन नंबर भी दिए रहेंगे, और आशा करते हैं कि जो भी आपको प्रॉब्लम होगा आप हमसे पूछ लीजिएगा। दूसरी बात कि bihardaroga आने वाला था, हालांकि वो भी आपको एक सप्ताह के अंदर आ ही जाएगा। तब तक से आपका BSSC CGL sorry inter level का आ गया, प्लस टू आ गया, उसमें आपका टोटल जो पोस्ट जो है ग्यारह हज़ार अंठानवे पोस्ट हैं। ये तो आपको पता है, इसको बताने की कोई ख़ास ज़रूरत नहीं है। इसमें सबसे ज़्यादा जो है राजस्व कर्मचारी का ही है, पैंतीस सौ उनसठ पोस्ट है, और पैंतीस सौ बत्तीस पोस्ट जो है शायद पंचायत सचिव का है। तो इसके बारे में आपको डिटेल्स जो बताएंगे कि दोनों में जो है कि पावर किसका बड़ा है, क्या इसकी सैलरी हो सकती है, लेवल कौन सी है, कौन सा पोस्ट में जाने से आपके बेहतर अपॉर्चुनिटी हैं, इसके फ्यूचर क्या हो सकते हैं, और कौन-कौन सा कार्य क्षेत्र में यानी कि काम जो है करना पड़ता है, ये सब दूसरा वीडियो में बताएंगे। लेकिन आज आपको फुल्ली जानकारी दे देते हैं। आपको कास्ट सर्टिफिकेट मतलब जितने भी आगे NCL, OBC, EBC, EWS, caste, सबके बारे में थोड़ा-थोड़ा जानकारी आपको हम दे देते हैं। दोस्तों कहने का मतलब ये है कि कोई भी आप फॉर्म भरिए, 2014 में जो फॉर्म लोग भर, बच्चा लोग जो भरा था उसको बहुत जो है कि मशक्क़त करना पड़ा था, बहुत परेशानी करना, परेशानी हुआ था। तो ऐसा ना हो, इसका ध्यान रखिएगा कि कम से कम विद इन सिक्स मंथ का, विद इन कोई भी इसमें से जो भी सर्टिफिकेट है विद इन सिक्स मंथ का आपको होना चाहिए, ठीक है। विद इन सिक्स मंथ का कम से कम जो है अंडर होना चाहिए। और जब तक आपके फॉर्म के जो डेट हैं, फॉर्म के जो डेट हैं उससे पहले का होना चाहिए, बाद का नहीं। क्योंकि आपका जब सिलेक्शन जब होगा, मान लीजिए कि आपका एलडीसी में हो गया, राजस्व कर्मचारी में हो गया, या मान लीजिए कि आपका जो है पंचायत सचिव में हो गया, या अदर पोस्ट पर हो गया, तो जाहिर सी बात है जब हो जाएगा तो आपको जो इनक्लोजर जो दिए थे, जो आप ऑनलाइन जो किए थे, मान लीजिए कि आपका पहला नंबर तो आपका कास्ट ही लगेगा, आप जनरल में है तो कोई बात नहीं है। दूसरा नंबर में सर्टिफिकेट जो है, है ना, सर्टिफिकेट जो भी आप लगाए होंगे वो आपको खोजेगा। तीसरा नंबर आपका सिग्नेचर, डिक्लेरेशन, ये सब सारे चीज़ जो है जैसे आपका फाइनल सिलेक्शन होगा वो सारे के सारे जो आपको पूछा जाएगा, यानी कि मांगा जाएगा। इसलिए आप आश्वस्त रहिए कि हमारे पास जो सर्टिफिकेट हैं, जो आप सर्टिफिकेट आप जो दे रहे हैं वो आप फुल्ली आपके जेहन में होने चाहिए कि जो हमने जो दिया है। बहुत सारे बच्चे अभी माइंड में लगा रहे हैं, बहुत सारे बच्चे हमको कॉल किए कि सर मेरा जो है कि तीन साल के बाद जो मिलता है वो नहीं मिला। जो आपके पास है आप उसको दीजिए, कोई आपको प्रॉब्लम क्रिएट नहीं होगा, क्योंकि ये लेवल क्या है, इंटर लेवल का है। बहुत सारे बच्चों का था कि सर कब से आपका जो है कि एज वगैरह, ये सब सारा चीज़ जो है आप डिटेल्स उसको एक बार नहीं, दो बार नहीं, बल्कि फुल्ली जो है कम से कम दो तीन बार उसको पढ़ करके बढ़िया से आप लोग देख लीजिए, कहीं भी किसी भी तरह का दिक्कत है। दूसरा चीज़ EWS एक कैटेगरी है जिसको बोलते हैं हम लोग you are, जिसको बोलते हैं जनरल। क्या बोलते हैं? जनरल। आर्थिक रूप से कमजोर जो बच्चे जो होते हैं वो, हालांकि सब लोग कमजोर हो गया है, जितने भी सर्टिफिकेट हम देख रहे हैं कि आजकल जॉब, आज ही मेरे पास दो चार कॉल आया जो बच्चे जो है कि ग्रुप डी में जॉब करते हैं, ए एल पी हैं, कोई हैदराबाद से फ़ोन कर रहा है, तो जहां से भी आपको दिख रहा है वो लोग का ये स्पष्ट यही कहना है कि सर हम EWS बनवा सकते हैं कि नहीं। हम एज you like it, उसमें हम क्या कर सकते हैं, ठीक है, उसमें हम कुछ नहीं कर सकते हैं। आपकी अगर जांच अगर हो जाएगी बढ़िया से, आप जिस जॉब में थे या मान लीजिए कोई आपके परिवार का सदस्य क्या अगल बगल या कोई भी अगर वेरिफिकेशन अगर बढ़िया से पुख्ता हो जाएगा तो आपकी नौकरी चली जाएगी। हमने अपने आँख से देखा है, ठीक है ना, अपनी आँख से हमने देखा है कि कास्ट चेंज करने में नहीं बल्कि रिलीजन को चेंज करने में नौकरी गया है। कास्ट तो बहुत दूर की बात है। जो कास्ट आप भरिएगा इतना ध्यान रखिएगा कि आप उसी कैटेगरी के लिए एलिजिबल होंगे। ऐसा नहीं है कि आप EWS भर दिए तो जनरल में फाइट हो जाइएगा। तो इस सब ध्यान रखिएगा कि हम उसके लायक हैं कि नहीं हैं, ठीक है। एससी का बच्चा अगर मान लीजिए कि एससी का कोई बच्चा है या एसटी का कोई बच्चा है और वो मान लीजिए कि अपना सर्टिफिकेट जो है कि अपना नहीं पुट करता है, नहीं ऑनलाइन पुट करेगा, नहीं डालेगा वो, अगर उसका मेरिट अगर मान लीजिए कुछ दिखाई नहीं रहा है कि हम एससी में है कि एसटी में, दिखाई नहीं रहा है, अगर उसका मेरिट में अगर सर्वोपरि मतलब उत्तम स्थान उसको मिलता है तो उसको सेलेक्ट कर लेगा बोर्ड। अब जिस कैटेगरी में अगर आप डाल दिए वो कैटेगरी से आप बिलोंग करेंगे, ठीक है। इसमें आपको टोटल बताएंगे, गर्ल्स के बारे में भी बताएंगे, जो महिला विवाहित जो महिला है उनके बारे में भी बताएंगे, ठीक है। बहुत सारे दिक्कत परेशानियां होती है। पिछला बार अभी bpsc का जो फॉर्म जो फिल हो रहा था उसमें गवर्नमेंट की तरफ से स्पेशल जो है चिट्ठी निकाला गया था, तो इसमें आपको चिट्ठी निकालने की नौबत नहीं आएगी, आपको हम टोटली आपको बता रहे हैं, ठीक है। तो EWS within six month यानी कि सिक्स मंथ आपका होना चाहिए। और इसमें ध्यान रखिएगा, अगर मान लीजिए कि आर्थिक रूप से कमजोर, अगर मान लीजिए आपकी फैमिली में आपके भाई जॉब करते हैं, आपके पिताजी जॉब करते हैं, आप स्वयं जॉब करते हैं, तो बहुत सारे बच्चे क्या करते हैं कि दिखाना नहीं चाहते हैं। क्या तो पता चलेगा कि सर पिछला बार मेरा नब्बे हज़ार रुपये का ठीक है ना, नब्बे हज़ार रुपये का हमारा जो है बना था, ठीक है। माने आय इनकम सर्टिफिकेट, जो इनकम सर्टिफिकेट के आधार पर ही जाकर के EWS आपका बनता है। सबसे पहले आपका कास्ट बनेगा और कास्ट के बाद जाकर के EWS बनता है, ठीक है, ध्यान रखिएगा। तो ऐसा नहीं है, अगर ऐसा सोचते हैं तो हमारे अपनी आंखों के सामने जो है नौकरी जाते हुए भी देखे हैं। एक हमारा ही स्टूडेंट था विवेक कुमार, सासाराम का ही लड़का था, मेरे कोचिंग में पढ़ता था और सेंट्रल एसएससी में उसका जॉब हुआ था। बता देते हैं, सेंट्रल एसएससी में जॉब हुआ था। मैथ बड़ा, रीजनिंग बड़ा स्ट्रॉन्ग सब्जेक्ट है, आज भी वो जॉब करता है। तो जब हुआ उसकी मम्मी भी जॉब करती थी और उसके पापा भी जॉब करते थे, और उसने क्या किया कि वो जा कर के NCL नॉन क्रीमी लेयर का सर्टिफिकेट लगा करके दे दिया, ठीक है। तो नॉन क्रीमी लेयर मतलब होता है 8 लाख से रुपए से आपका नीचे जब होगा तो सीएल बनेगा, ठीक है, NCL बनेगा, और 8 लाख रुपए से अगर ऊपर जब बनेगा तो सीएल बनेगा, यानी कि क्रीमी लेयर। मतलब स्पष्ट है, इसमें कहीं से कोई भी उसने रिजाइन, उसने एक्सेप्ट ही नहीं किया, वो जॉब ज्वाइन ही नहीं किया। वो लड़का बोला कि नहीं सर मेरे पास मेरिट है, कोई बात नहीं, तुम्हारा जॉब हो जाएगा। अभी वो जो है राजस्व कर्मचारी है और जहानाबाद में उसका पोस्टिंग है, वो मेरा ही स्टूडेंट है। आपको हम जो है पूरा फुली इंटरव्यू जो है वैसे वैसे लड़कों को आपका इंटरव्यू दिखाएंगे भी, इसलिए टेंशन लेने वाली बात नहीं है, ठीक है। उस पर, अ, सर आपको जो है कि, अ, प्रैक्टिस कैसे करें, बुक कौन सा करें, ये सब पर किसी भी तरह का हम चर्चा नहीं करेंगे। दूसरी बात ये है कि इसको बताने से पहले आपको बता देते हैं कि बहुत सारे अब जो है आपको देखते होंगे पटना में जो है बहुत सारे, अ, टीचर लोग जो है कि अपना अपना, अ, क्लास खोल चुके हैं। तो इस बार दोस्तों मेरा वादा है, और इस बार कहने का मतलब यह है कि आप लोग थोड़ा सा सोच समझ करके, ऐसा ना हो कि कोई पैसे की लालच में 99 रुपये में आपको जो है 50 टेस्ट दे देंगे, 199 रुपीज़ में पूरा कोर्स कंप्लीट करवा देंगे। क्वालिटी देखना होगा आप में, वो क्वालिटी अगर नहीं है किसी भी टीचर, हम ऐसा नहीं बोल रहे हैं कि Edu eGurukul से ही आप संपर्क करिए, ठीक है। बहुत सारे बच्चे हैं, बहुत सारे हमारे पास इतने बच्चे हो गए हैं कि हमारे पास उनको बच बैठने के लिए जगह तक नहीं है, ठीक है, इतने बच्चे हो गए हैं। खैर उससे मतलब नहीं है, जितने भी आप आएंगे मेरे पास सबका welcome है, सबका स्वागत है, उसके लिए व्यवस्था किया जाएगा। तो कहने का मतलब है कि आप पैसे के पीछे मत पड़िएगा, विद इन 6 मंथ जो है जम करके तैयारी कीजिए, पढ़िए और टू the point पढ़िएगा, ठीक है। थोड़ा सा अटपट्टा होता है BSSC का क्वेश्चन जो है बहुत थोड़ा सा डिफरेंस टाइप का होता है, इसलिए आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि कौन-कौन सी बुक्स का अध्ययन करें, कौन-कौन सा PRACTICE SET का अध्ययन करें। तो पटना में जो है हम आपको बता देते हैं, बाजार समिति नाम सुने होंगे, है ना। बाजार समिति में जो है जो रामपुर जो लेन जाता है, रामपुर रोड है ना, रामपुर जो है रोड जाता है, तो उसी में वहीं पर जा करके इंजीनियर अमरनाथ चौधरी जो है बिल्डिंग का नाम है, उसी बिल्डिंग में ऑफलाइन सेंटर भी हम लोग स्टार्ट कर दिए हैं। हम आप लोगों को सभी को जितने भी वीडियो आप लोग देखते होंगे, हम लोग कभी बोलते तो नहीं है लेकिन पहली बार बोल रहे हैं, 2 अक्टूबर, ठीक है ना, 2 अक्टूबर 2023 को और कै बजे? एट ए एम, मतलब आठ बजे सभी लोगों का स्वागत है। आप लोग आइए। और सबसे पहले जो है कि आपको ज़रूरत है, बहुत सारे बच्चों लोग बोलते हैं कि सर आपसे मिलना चाहते हैं, आप लोग को बस यूट्यूब पर देखे हैं, लेकिन हम आपको live मत live भी देखे हैं, लेकिन आप सामने से देखना चाहते हैं, कोई बात नहीं है। और पूरी स्ट्रेटजी के साथ आपको जो है कि पूरा का फुल्ली का फुल्ली आपको बताएंगे, बुक्स भी बताएंगे, प्रैक्टिस सेट भी बताएंगे, क्वेश्चन कहाँ कहाँ से आता है, ये सब सारे के सारे बताएं। ऐसे ही नहीं लड़का लोग जो है राकेश सर का जो है कि टेस्ट जो है कि लाइक करता है, टेस्ट बिल्कुल डिफरेंस है। हमारे मार्केट में बुक भी लॉन्च हो रहा है, दो अक्टूबर को आपको bihardaroga का लॉन्च हो रहा है और दस अक्टूबर को आपको जो है कि BSSC इंटर लेवल का ही बुक जो है लॉन्च कर देंगे, ठीक है। इसमें कम से कम पाँच पाँच मेरा वॉल्यूम जो है बुक आएगा और मार्केट से सबसे सस्ता बुक जो है, ठीक है ना, सबसे सस्ता सारा का सारा जो है उसमें आपको जो है विथ सॉल्यूशन के साथ दे रहे हैं, वो सब मेरे द्वारा लिखा हुआ है, तो आपको टेंशन नहीं लेना है। ऐसे भी आप ऑफलाइन क्लास, ऑफलाइन टेस्ट से जुड़िएगा तो आपको बहुत ही फायदे होंगे। और वादा करते हैं कि अगर साथ में अगर जुड़ते हैं, साथ में अगर रहते हैं तो बिल्कुल आप पर नज़र रखा जाएगा, बिल्कुल आप पर ध्यान रखा जाएगा और क्या कमी आप में रह गई है ये सारे के सारे जो है हम पर्सनली आप पर ध्यान रखेंगे। इसलिए आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि ये मौका जो है, bihardaroga भी आ रहा है और BSSC तो आपका आ ही गया है, ये मौका हाथ से निकल नहीं पाए। अगर ये निकल जाएगा फिर आप वेट करते रह जाइएगा, ठीक है, क्योंकि अभी हमारा इलेक्शन है चौबीस का, पच्चीस का, विधानसभा का और लोकसभा का। इसलिए आप लोग थोड़ा सा थोड़ा सा पॉजिटिव वे में चलिए, मेहनत करिए, थोड़ा सा रगड़ करके दाल भात चोखा, स्टूडेंट पीरियड में जो दाल भात चोखा जो खाते थे, हम लोग भी खा कर कर दाल भात चोखा ही पड़े हैं, ठीक है। तो थोड़ा सा छः महीना जो है ज़्यादा जो है मीट मछली खाने की ज़रूरत नहीं है, बस जो है कि वही अपनाइए जैसा कि आप लोगों को बता रहे हैं। दूसरा चीज़, तो चलिए हम लोग बारी बारी से इसके बारे में जो है तर्क करते हैं। इसमें सारे सर्टिफिकेट की जो बात कर रहे हैं, सारे के सारे जो है आपको कास्ट की बात होगा, सर्टिफिकेट की बात होगा, ठीक है। तो सबसे पहले EWS के बारे में आपको पता है, यूआर जो है, जो जनरल से लड़के लोग हैं, जनरल से जो लड़के लोग हैं उनको जो है किसी भी तरह का जो है उनको सर्टिफिकेट देने की जरूरत नहीं, वो डायरेक्ट जो है कि जा करके कॉलम में जब डालेंगे कोई उनसे सर्टिफिकेट जो है कि उनको अपलोड नहीं करनी पड़ेगी। हाँ, EWS ध्यान रखिएगा, जो बात बताए हैं इसमें आपकी गड़बड़ी नहीं होनी चाहिए। अगर पिताजी आपके जॉब कर रहे हैं, आर्थिक रूप से कमजोर, अगर मान लीजिए गवर्नमेंट एम्प्लॉय हैं, एक देखिए मजदूर का भी हम लोग का भी जो शेड्यूल है कि अगर हमारे ऑफिस में एज अंचल अधिकारी मान लीजिए कि किसी भी पर्सन को अगर ऑफिस में रखते हैं अगर काम करवाने के लिए, तो गवर्नमेंट के तरफ से जो है ना कि शेड्यूल बना हुआ है सब चीज़ का कि प्रतिदिन का कितना उसको पैसा आप दे सकते हैं, तो लगभग पौने तीन सौ के आसपास, तीन सौ के, तो आप जोड़ लीजिए कि एक मंथ में जो है तितरी के नौ हज़ार रुपया हुआ, थ्री से अगर थ्री हंड्रेड में अगर मल्टीप्लाई के नाइन हज़ार, तो नौ हज़ार में बारह से करिएगा तो बारह नवा एक लाख आठ हज़ार हो जाएगा, ठीक है। तो आप जोड़ लीजिए कि एक मेंबर, तो उस तरह से आपके पिताजी हैं, आप हैं, तो इस तरह से कभी भी देखिए ये जो मिला हुआ है आरक्षण आज सभी लोग जो है इसका यूज कर रहा है, लेकिन इसके परिणाम क्या होंगे आगे चल कर के क्या होंगे कोई नहीं जानता है। इसलिए आपसे भी रिक्वेस्ट है कि honesty is the best policy अपनाइएगा ताकि आपके हाथ से नौकरी नहीं जाए। आपको टोटली चीज़ बता रहे हैं, इतना फ्रैंक।
क्योंकि आपको पता है, अब नहीं पता है, बहुत सारे लोगों को तो नहीं पता है तो जान लीजिए, मैं सिर्फ पढ़ाता ही नहीं हूँ, अंचल अधिकारी, ठीक है ना, अंचल अधिकारी जिसको हम लोग बोलते हैं सीओ, ब्लॉक में जो सीओ है मैं वही हूँ, ठीक है, सीओ, इसलिए काम ही है ये। और ये जितने भी आपको निर्गत होंगे, आपको आरओ जिसको बोलते हैं, रेवेन्यू ऑफिसर जो बोलते हैं, ये रेवेन्यू ऑफिसर से आपको निर्गत होंगे। तो बहुत सारे बच्चे पिछला बार भी कि सर आरओ का सिग्नेचर हो गया, सीओ का सिग्नेचर नहीं हुआ है, ठीक है। ये तीन लेवल से बनता है, ध्यान रखिएगा, तीन लेवल से बनता है। एक आपका आरओ लेवल से बनेगा, रेवेन्यू ऑफिसर जो ब्लॉक स्तर पर, एक एसडीओ स्तर से बनता है जिसको बोलते हैं सब डिविजनल ऑफिसर, है ना, अनुमंडल पदाधिकारी, और एक जो होता है जिला में होते हैं डीएम, है ना, डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट। ये तीन स्तर से आपका कास्ट जो है कि बनता है, तीन स्तर से, ठीक है। एक और इसमें इंक्लूड करेंगे, आपका फ्रीडम फाइटर भी इंक्लूड कर देंगे। वो भी सारे बच्चे जो है दौड़ दौड़ के आते हैं कि मेरे दादा थे, मेरे पिताजी थे, ठीक है, नाती, उनके नाती हैं, इस तरह से। तो ये तो समझ में आ गया। कास्ट में जो है कि बहुत सारे लोग जो है कास्ट की बात करते हैं, जिसमें कास्ट आपका जैसे OBC तो आप भुला जाइएगा, क्योंकि आपका जो है बिहार लेवल का जो भी कोई भी अगर फॉर्म निकलता है उसमें OBC सर्टिफिकेट नहीं बनता है। OBC के जगह पर ही आ गया NCL और सीएल, ठीक है। ईबीसी होता है, ईबीसी जो आप लोग अति पिछड़ा का नाम सुने होंगे, पिछला बार जो है लोहार कास्ट को जो है, लोहार कास्ट जो है पिछला बार जो है बिहार गवर्नमेंट के द्वारा जा करके नोटिफाई कर दिया गया था, एसटी में नोटिफाई कर दिया गया, सेंट्रल गवर्नमेंट ने उसको जा करके आपको निरस्त कर दिया और बच्चे जो है कि अधर में पड़ गए, ऐसा भी हुआ है। तो NCL, ये NCL जो होगा आपको 8 लाख रुपए से जिसका आमदनी जो है कम होगा, 8 लाख, उसी का जा करके इसका एक फॉर्मेट आता है, ठीक है ना, उसी का जा करके ये NCL बनता है, जिसको बोलते हैं नॉन क्रीमी लेयर सर्टिफिकेट, ठीक है बाबू। अगर बॉयज हैं तो आपके पिताजी के घर से बनेगा, अगर गर्ल्स भी हैं तो ध्यान रखिएगा ससुराल से नहीं बनेगा, यानी कि आपका क्या बोलते हैं उसको, लड़की का, लड़की का जब लड़का के घर शादी जब हो जाता है उसको क्या बोलते हैं, ससुराल ही बोलते हैं, एक होता है नैहर बोला जाता है हम लोग बिहारी लैंग्वेज में। तो जितना भी सर्टिफिकेट अगर गर्ल्स का बनेगा, तो गर्ल्स का अगर सर्टिफिकेट अगर बनवाना होगा बाबू, तो टोटली आपको बोल रहे हैं रेसिडेंस में कोई दिक्कत नहीं है। रेसिडेंस में दो दो तरह के एड्रेस होते हैं, एक लोकल होते हैं, एक परमानेंट होते हैं। तो आप उस पर ध्यान रखिएगा। बहुत सारे ऐसे ऐसे पॉइंट हमारे पास आता है, पिछला बार ऐसा हुआ था कि पिताजी जो है सासाराम में जो है घर बना करके रह रहे हैं और वो घर बना करके रह रहे हैं, उनकी लड़की का सर्टिफिकेट, सारा सर्टिफिकेट यहीं से इशू हुआ, यहीं से पास की सासाराम से, सपोज एग्जाम्पल दे रहे हैं। और पता चलेगा कि पिताजी का घर ये गांव में भी है और सारा एड्रेस जो है पिताजी का एड्रेस जो है कहाँ पर है, वो गांव का एड्रेस है, तो दोनों में डिफरेंस खा जाएगा। इसलिए सोच समझ करके कि जहाँ भी होगा आपको देना होगा, ठीक है। क्योंकि हम लोग उस दौर से हैं, उस देख, देख रहे हैं, वो दौर गुजर रहा है, क्या क्या प्रॉब्लम क्रिएट होता है। तो ये सेक्शन जो है आपको ईबीसी अति पिछड़ा का सर्टिफिकेट सब जो है टोटली जो है आपको आरओ यानी कि एससी भी है ना, एससी भी, एसटी भी, ठीक है, एसटी का सर्टिफिकेट, शेड्यूल ट्राइब जो होते हैं, जो जो भी हैं, तो ये सब सारा जो है कि आपको अंचल स्तर से, अंचल स्तर से जाकर के आपको निर्गत होगा, ठीक है। तो ये चीज़ पूरा का पूरा फुल्ली समझ लीजिएगा। गर्ल्स का जितना भी आपको सर्टिफिकेट होगा उसके हस्बैंड के घर से नहीं बनेगा, ठीक है ना। यानी कि गर्ल्स का कास्ट जो है डिपेंड करता है उसके पिताजी के कास्ट पर डिपेंड करता है, ठीक है, ठीक है, उसके पिताजी पर डिपेंड करता है। तो जितने भी आपको, आपको सर्टिफिकेट जो बने, रेसिडेंशियल हो, कास्ट हो, EWS हो, वो सारे के सारे जो है गर्ल्स, यानी कि गर्ल्स तो ऑलरेडी मान लीजिए कि अनमैरिड जो गर्ल्स हैं वो तो ऑलरेडी पिताजी के साथ हैं, तो उनका तो प्रॉब्लम नहीं है, वहीं से बन जाएगा, ठीक है। लेकिन जो मैरिड जो लड़कियां लोग हैं, जिनकी शादीशुदा जो महिलाएं हैं, वो भी ध्यान रखेंगे, वो कभी भी ससुराल पक्ष से नहीं बनवाइएगा, हमेशा उनका सर्टिफिकेट जो बनेगा वो नैहर पक्ष से बनेगा, यानी कि पिताजी के पक्ष से बनेगा, ठीक है। अगर ये देखिए NCL जो आपको बता रहे हैं 8 लाख से कम जो बता रहे हैं, अगर होगा तब इसका फायदा मिलेगा नॉन क्रीमी लेयर का, और नहीं इससे प्लस अगर होगा तो फायदा जो है यानी कि सीएल में आएंगे, क्रीमी लेयर में आप आ जाएंगे, ठीक है। तो ये सब सारा चीज़ जो है आज इस पर वीडियो जो बना रहे हैं, बिल्कुल जो है केवल और केवल जो है केवल कास्ट पर बना रहे हैं, NCL पर बना रहे हैं, EWS पर बना रहे हैं, ठीक है, केवल और केवल वीडियो। ये आपका 3 सेक्शन जो बताया है, RO, SDO और DM, ठीक है। यही RO जब सर्टिफिकेट जब बनता है, RO अंचल लेवल पर रेवेन्यू ऑफिसर के द्वारा सिग्नेचर जब होता है, तो ये चीज़ अगर जमा करिएगा तो ये सब जा करके सेंट्रल वगैरह में मांगता है। बिहार में आपको जो है अंचल स्तर का काफ़ी है, SDO तक पहुंचने की कोई ज़रूरत नहीं है, ठीक है। इसलिए और जो ध्यान रखिएगा कि जो भी आपके सर्टिफिकेट अगर इश्यूज हो गए एग्जाम से पहले विद इन 6 मंथ, ठीक है ना, वो चीज़ आपको हमेशा जो है संजो करके रखिएगा। और जब फाइनल जो है आपके रिजल्ट्स जब हो जाएंगे, जब आपके पूरे के पूरे जो है सर्टिफिकेट जो है कि वेरिफिकेशन जब होंगे, तो उस वेरिफिकेशन में जो जो आप जो जो आप ऑनलाइन में जा करके आप जो अपलोड जब किए थे, वही चीज़ आपसे मांगा जाएगा। अगर वहाँ पर आप नहीं देते हैं तो प्रॉब्लम क्रिएट होगा। रिलीजन, रिलीजन में होता क्या है कि आज हम मान लीजिए कि रिलीजन में हैं, ठीक है, रिलीजन में मान रहे हैं, धर्म में मान लीजिए कि हिंदू हैं, और कुछ 2 महीना 4 महीना इसी पीरियड में क्या होगा कि आप रिलीजन चेंज करके चले गए कहाँ पर, तो इ-, इस, ए, में ईसाई में चले गए, ठीक है। तो आप उसमें जब जाइएगा तो प्री में भर दिए हैं हिंदू, ध्यान रखिएगा, प्री में भर दिए हैं हिंदू, और पता चलेगा जब मेंस का जब फॉर्म भराएगा तो पता चलेगा कि भर दिए क्रिश्चियन, ठीक है, क्रिश्चियन भर दिए, ईसाई भर दिए, तो दोनों में डिफरेंस हो जाएगा। डेट ऑफ बर्थ कभी गलत नहीं होना चाहिए, ध्यान रखिएगा।
दो तीन पॉइंट आपको बता देते हैं, उस पर फॉलो कीजिएगा। दो तीन पॉइंट एकदम निश्चित तौर पर, नहीं तो आपकी नौकरी जो है हुआ हुआ नहीं जा, नहीं हो पाएगा। पहला पॉइंट है आपके डेट ऑफ बर्थ, जो आपसे डेट ऑफ डीओबी जो है जो मांगा गया है, ये गलत नहीं होनी चाहिए। बहुत सारे बच्चे बोलते हैं सर मेरे माताजी का नाम नीता देवी है, लेकिन सर्टिफिकेट क्या हो गया है कि नीतू देवी कर दिया है, तो माइनर मिस्टेक है, उसमें शपथ वगैरह लेकर के काम आपका चल जाए। आपकी बात बोल रहे हैं, बहुत सारे A J double E T sir Ajit है, कहीं कहीं ए जे I T, तो आप देख लीजिए कि आपका सर्टिफिकेट में दिया क्या है। बहुत सारे प्रॉब्लम क्रिएट होते हैं। मैट्रिक में पता चलेगा कि A J double E T लिखा हुआ है, वही इंटर में ए जे I T लिखा हुआ है, तो वो माइनर मिस्टेक है, उससे कोई आपको क्षति होने वाला नहीं है, ठीक है। डीओबी डेट ऑफ बर्थ जो है आपके फुल्ली जो है मांग रहा है, उस डेट ऑफ बर्थ के अनुसार जो है आपकी एज होने चाहिए। दूसरा चीज़ है आपका वही जो आपका कास्ट सर्टिफिकेट की बात कर रहे थे, कास्ट, कास्ट में एकदम ध्यान रखिएगा, कास्ट जो भी हो, जिस कास्ट में आप फॉर्म जो फिल के जब करते हैं, आरक्षण की जो व्यवस्थाएं हैं, आपको उसी कास्ट में जो है, उसी कास्ट में जो है जाकर के आपका रिजल्ट होगा। मेरा एक मौसी का लड़का था, आपको बता देते हैं, बहुत ब्रिलियंट लड़का था, ठीक है, बहुत ब्रिलियंट लड़का था, उसके कास्ट में नौकरी चला गया था, नौकरी नहीं चला गया था, उस समय एम्स में मात्र जो है तीस गो सीट हुआ करता था। एम्स में जो मेडिकल आपकी बात कर रहे हैं, उस समय दिल्ली में ही मात्र एम्स था, बहुत पहले की मैं बात कर रहा हूँ, ठीक है। तो ऑलरेडी उसी में उसका जो है एम्स में जा कर के माने छट गया, सोच लीजिए छट गया वो, इतना ध्यान रखिएगा, छट गया, लेकिन वो ब्रिलियंट था, तेज था, इसलिए आज जो है वो जा कर के बैंकिंग में जॉब कर रहा है। तो कहने का मतलब है कि दो तीन पॉइंट आपके बड़ा इंपॉर्टेंट है, इस पर जो है आप कभी भी माइनर मिस्टेक जो होता है ना, उससे कोई दिक्कत नहीं है। माइनर मिस्टेक कहाँ कहाँ होते हैं आपको सारे के प्रैक्टिकली एकदम चीज़ बता देंगे उसको, ठीक है। आप परीक्षा में बहुत सारे O M R, O M R sheet के बारे में एक बड़ी चर्चा की, विस्तृत चर्चा किए थे, ठीक है, विस्तृत चर्चा किए थे। तो ये, ये दो चीज़ जो है ना, और तीसरा जो आपका रिलीजन, दूसरा चीज़ है, तीसरा चीज़ रिलीजन, धर्म, ये तीन सेक्शन से आपकी नौकरी कभी भी जा सकती है। इसलिए तीनों जो है बहुत बढ़िया से आप जो है इसको फॉलो करिएगा। अगर इसको फॉलो नहीं करिएगा तो आपका सिस्टम, अभी हम लोग जा करके bpsc में जो है जो टीचर लोगों का एग्जाम जो हुआ है उसमें ओ एम आर सीट हम लोग जांच कर रहे हैं, ध्यान रखिएगा, ओ एम आर, उसमें इतनी खामियां पकड़ी जा रही है, इतनी खामियां पकड़ी जा रही है। एक लड़की का हम लोग देखे बहुत अच्छा मार्क्स था, इकहत्तर नंबर लाई थी बेचारी, और उसमें हम लोग देखे कि डेट ऑफ बर्थ में क्या की है कि चौदह छः दो हज़ार माने उन्नीस सौ निन्यानवे के जगह पर जो है वो चौदह के जगह पर सोलह को, मतलब सोलह मतलब ओवर राइटिंग, चौदह को सोलह, वन भी और छः भी बनाने में ओवर राइटिंग। इससे क्या होता है कि कंप्यूटर आपका ओ एम आर सीट जो है जांच ही नहीं करेगा।
ठीक है। बहुत सारे बच्चियां लड़कियां को हम लोग देखते हैं जब ऑप्शनल टाइप के चार होते हैं ना, ब्लेड से मिटा मिटा करके ए मिटा करके डी कर दी, वो उन कोई नहीं लेगा, आपको छांट देगा, सीधे वाट लगा देगा, सीधे स्टार लगा देगा, ठीक है। तो खैर हम उस पर चर्चा करेंगे, लेकिन फिलहाल जो है आपका इसमें अगर किसी भी तरह का बॉयज़ के बारे में और गर्ल्स के बारे में ए टू जेड आपको जानकारी आपको दे दिए हैं। और जितने भी आपको फॉर्म जब फिल करिएगा कास्ट की लेकर के, तो आपको आरओ लेवल अंचल लेवल पर ही आपका मान्य होगा, ज़्यादा ऊपर जाने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। वो सेंट्रल का कोई एग्जाम उग्जाम सीडीएस वगैरह हो गया या मान लीजिए आर्मी उर्मी में हो गया, तब जा कर के वो एसडीओ लेवल से मांगता है। इसलिए आपका जो है बिहार स्तर का है और बिहार लेवल पर ही जा कर के आपको एग्जाम जो है देनी है, इसलिए आरओ स्तर पर आपका काफ़ी है। हाँ, अगर इसमें किसी भी तरह का मान लीजिए कि अगर आपको प्रॉब्लम अगर होता है, सूचना अगर मान लीजिए जानना चाहते हैं, तो नंबर भी दे देते हैं seven five four one eight three four three और जीरो थ्री, ठीक है, nine nine three one eight four three two six three. ये दो नंबर जो है आपके इंपॉर्टेंट है और हाल समाचार लेने की जरूरत नहीं है। जो आपको लगेगा कि नहीं हमारे लिए ये यूजफुल पॉइंट को बात करना है, वही बात करना है। बहुत सारे बच्चे जो हैं, हम लोग अंचल अधिकारी सीओ हैं, तो पता चलेगा कि घर का प्रॉब्लम जो है ले करके बताने लगता है कि सर ये कैसे होगा, वो कैसे होगा, ठीक है। खैर ठीक है, कोई बात नहीं है, लेकिन अगर समय रहता है तो हम लोग बता देते हैं कि ठीक है इस तरह का आप वर्क कीजिए। लेकिन अगर आपको इससे अगर रिलेटेड किसी भी तरह का अगर दिक्कत होगा तो आप निधड़क जो है व्हाट्सअप कर सकते हैं, कॉल भी कर सकते हैं। और एक बार पुनः जो है आप लोगों को बता देते हैं कि ऑफलाइन क्लास और ऑफलाइन टेस्ट, ठीक है, चाहे बिहार एसएससी हो या मान लीजिए कि bihardaroga हो, सबका जो है एकदम ज़बरदस्त जो है आप लोग बाजार समिति में दो तारीख को आप लोग का welcome है, दो अक्टूबर को आप लोग आइए। समय आपका जो है दिए हुए हैं आठ बजे, ठीक है। तब तक से लिए बहुत सारे वीडियो इस पर अपलोड करनी है मेरे को, ए, पोस्ट के बारे में भी अपलोड करनी है, सैलरी के बारे में, कार्य क्षेत्र के बारे में, पावर के बारे में, है ना। तो ये सब आपके पैसा जो है कि कितने मिलेंगे, पैसा मतलब इस सेंस में कि आपका जो है सैलरी कितनी बनेगी, इसके क्या आगे फ्यूचर हो सकते हैं, ये सब सारे के सारे आपको वीडियो हम देंगे। तब तक के लिए हम लोग विदा लेते हैं, मिलेंगे हम लोग नेक्स्ट क्लास में। तब तक के लिए इनकलाब जिंदाबाद।